के गाइस आप सभी का स्वागत है आपकी अपने यूट्व चानल पर मैं हूं मुकंद पाठर और आज हम इस विडियो में बात करने वाल हैं मुंबई यूनिवर्सिटी के रेगुलर एक्जाम्स के बारे में तो बैसली गाइस मैं आपको बता दो कि मुंबई को यह बोला है कि आपको बचों की हल्प करनी है बाइप परवाइडिंग दा कोर्शन बैंक और पेपर पैटर जिसे बच्चे अपने एकसाप की प्रिपरेशन बहुत ही अच्छे तरीके से और इसी तरीके से कर सके क्योंकि दो साल का जो सिच्वेशन सागा इस जैसे कि बहुत सारी चेंजेस आज चुकी है एजुकेशन के अंदर यानि कि जो बच्चे एजुकेशन को लेकि सीरियसनेस होते थे लेकिन अब इस तरह के जो दो साल के लॉटडाउन या कोवीड के चकर में फैनेंचल कंडिशन लॉस होने के बाद अब जो बच्चे लोग है वो फोकस करें अपने फाइनचल कंडिशन को प्रॉपर करने के लिए तो उनका एजुकेशन की तरफ से इतना कोई इंटर्स नहीं रहा तीकि इंटर्स है लेकिन वह फाइनचल क्राइस होने के वाएस से बहुत सारी प्रॉब्लम्स में है तो इसके वाएसे मुंबाई यूनिवर्सिटी ने कॉलेजिस को जो सर्कुलर या जो नोटिस दीए गाइस उसके अंदर वर्सा का एकवाड और एनस यू आई का भी हाथ है क्योंकि इन्हों ने जो अपना पुरा सर्कुलर या जो पुरा सिनारियो देखा इसके बाद यह दोनों डिपार्टमेंट जाले गाइस उनको help किया जाए क्योंकि बहुत सारे courses online और offline हो रहे है मतलब कि online भी conduct हो रहे है बहुत सारे exams ऐसे है कि जो online conduct होना start हो गया है गाइस लेकिन बहुत सारे ऐसे exam से जो offline conduct होगा right बहुत जल्दी offline exam conduct होगा और जो teachers है तीचर्स है तीचर्स है तीचर्स है यह बेसिली exam time आनी के वाज़े से यह बहुत ज्यादा बीजी हो चुके है क्योंकि college की activities हो गई है college के जो भी दो साल में जो काम पेंडिंग था उसको complete करना और exam time पे exam paper को बना बनाना right course and bank बनाना बचों को guide करना अपने syllabus को cover करना तो यह सब चीज में जो teachers है ठीक है जो colleges है वह बहुत जादा इस तक हो चुका हुआ है जिसके वाज़े से यह सब देख किये ठीक है एक circular फिर निकाला गया तो यह जो basically जो circular है इस circular को प्रॉपर करने के लिए बनाने के सब्सक्राइब जो आइडिया सब्सक्राइब जो जुनियर कॉलेजिस के हैड है ठीक है एंड नेक्स तिंग की नसी यू आई यह दूनों दिपार्टमेंट मिलके वाज़ेशन मिनिस्टर एंड टेक्निकल जो मिनिस्टर से अपने डिग्री कॉलेजिस के तो वहां पर पर तहीं की से प्रेट कर पाए और जो एक्रेशन होने वाले हैं उनको अपने कॉलेजिस में ही कंडक किया चाहिए तो इसके वड़े से जितने भी अब ऑफ-लाइन एक्राइन एक्राइन होने हैं सब की एक्राइन अपने उन सम्टेशन में होंगे लिग्या आप जिस से एजुकेशन भी प्रॉपर नहीं हो पाता था इसके वज़े से और सिच्वेशन ऐसी थी कि आफ्लाइन एक्जाम कंड़क्ट ना किया जाए तो इसलिए सब लोग ऑल्लाइन एक्जाम कंड़क्ट किया जाता लेकिन आफ्टर तू यह सबसे बड़ा ग्याप है गाइस तेक एक्जाम को चालू कर दिया गए स्टार्ट कर दिया जैसे कि जो एक्जाम के है तो उनके भी एक्जाम किया आफ्लाइन होने वारते और बहुत सब्सक्राइब बचलों को प्रॉल्म यह आ रही है कि उन्होंने दो साल तक कोई पढ़ाई नहीं की थी और सड़नी उनको पढ अन्लाइन थे तो इसके वरे से जो कॉंसेट्ट था वो माइंड में आया ही नहीं लेकिन अब आपको करने ऑफ्लाइन एक्जाम देना हंडर्ड परसेंट है तो इसके बएसे बच्चे बहुत ज्यादा कन्फ्यूज है अपने स्टडिस को लेकर अपने एक्जाम को लेकर त सब को दूर करने के लिए मुंबई यूनिवर्सिटी ने या हम ऐसा वह सकते हैं कि जो हाइयर एजुकेशन एंड टेक्निकल मिनिस्टर से उदे सावन जी उन्होंने कॉलेजेस को बोल दिया है कि आपको क्या करना है को सिन बैंक परवाइड करो और पेपर पैटर्न इस तरीके से आपका चुपेपर पैटर्न इस यह के लिए क्या सिनारियो होगा वह हम बात में डिसक्स करेंगे जैसे यह से कोई अपडेट आते रहेगा गाइस मुंबाई यूनिवर्सिटी का मैं आपको अपडेट देता रहूंगा अगर आप चैनल पे पहली बार या चै आपको पहले बता दू कि जो फाइनल यर के बच्चे हैं जैसे की बीमेस हो गया या अदर्स हो गया तो भले वो मास्टर कोर्स की ना हो दो गाइस उन सब के लिए तिके आपके लिए का पॉच्णिटी फिर से है कि आपको कॉर्सन बैंक मिल जाएगा कॉलेज की तरफ से क् सब्सक्राइब करने के लिए बच्चों लोग को अगर कोई कॉलेजिस नहीं करता है तो आप अपनी तरफ से एक्शन ले सकते हो तिके अपनी जो बाते हैं उन्दे सावन जी तक पहुंचा सकते हो इससे पहले भी फैप मन्त में मुंबई यूनिवर्सिटी से एक सर्कुला है था जो कि मैं अपने वीडियो में इसको डिस्कॉस कर चुका हूं गाइस कि जो रेगुलर एक्शाम थे बढ़े वो बिकॉम होंदो आर्ट होंदो या साइन्स होंदो गाइस आगर जो सेकेंड इसकेंड सेम दे रहे थे गाइस उनके एक्जाम ओफ-लाइन होने वाले थे तो उनको भी कोर्सम बैंक पर वर्ड हो जाना चाहिए लेकिन बहुत सारे कॉलेज इस एक्जाम स्टार्ट कर दिये हैं और मुस्ट दो तीन एक्जाम बहुत सारे कॉलेज के खत्म हो गई या तो बहुत सारे कॉलेज ने अपने एक्जाम को खत्म भी कर दिया हुआ है इसके अंदर कि 80-80 या बैक्लॉग जो बच्चे हैं ठीके जिसके अंदर फर्स थर्ड फिफ्थ ठीके ऐस वेल एस फॉर्थ सेमेस्टर ये ओनलाइन कंडग होने वाला है गाइस बहुत सारे कॉलेज म में पेंडिंग भी है लेकिन जो आपके कोर्शन बैंक थे या जो आपके पेपर पैटरन थे गाइस वह सिफ ऑफलाइन बच्चों लोग के लिए ही था अगर आप ऑफलाइन एक्जाम देर क्योंकि एक सेनारियो बन चुका है अपने एक डिविशन जैसा हो चुका है कि जो प्रवाइन बच्चे अग्जाम और बागी सब आफलाइन हो रहा है तो ऐसे बहुत सारी आपना सर्कूलर आएगा हमें उसी तरीके से फॉल आप करना है आगर आपको कोई वोईस उठानी यह कोई बोलना है तो आप त्विट कर सकते हो ठीक है कोई हाई तक पहुचा तक प इस पर भी एक्सें लिया जाएगा लेकिन सिनारियो को देखते हुए यह डिसें लिया गया है कि जो प्रफेशनल को से से उनके आफलाइन एक्जाम कंड़क किया जाए और जो कॉमर्स है वो आल्लाइन कंड़क होगा ठीक है तो गाईस बैसिलिए यह सब था इस सिनारियो म मतलब आपको एक हेल्प मिल जाएगी अगर रिटर एक्जामिनेशन दे रहे हो आप बले आप कोई भी कोर्सिस के हो तो आपको कोर्षन बैंक मिल जाएगा प्रफेटर बता दिया जाएगा तो चलिए गाईस इस वीडियो बस इतने ही है मिलेंगे हम नेक्स वीडियो में औ भी इंफोर्मेशन के जाद बने ये चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करें जाए बैल एक्किन प्रेस करें तैंक यू फॉर बहुच्चिक